Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है राम मंदिर से संबंधित बसटनिष्ठ प्रश्न और उसके आंसर पे। और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे टॉप मल्टीपल एमसीक्यू क्वेश्चन और उसके आंसर। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं पहला प्रश्न। प्रश्न है कि अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है? अयोध्या किस नगर किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन से ए सरयू नदी, ऑप्शन बी यमुना नदी, ऑप्शन सी गंगा नदी और ऑप्शन डी कावेरी नदी। तो प्रश्न संख्या एक का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, अयोध्या सरयू नदी के तट पर स्थित है। अयोध्या उत्तर प्रदेश का एक महत्वपूर्ण शहर है जो जनपद ही है। पहले अयोध्या का नाम फैजाबाद था। प्रश्न संख्या दो है, अयोध्या में किसकी भव्य मंदिर बन रहा है? अयोध्या में किसकी भव्य मंदिर बन रहा है? ऑप्शन है श्री राम की, ऑप्शन बी विष्णु भगवान की, ऑप्शन सी गणेश की और ऑप्शन डी शंकर की। तो प्रश्न संख्या दो, अयोध्या में भगवान श्री राम की भव्य मंदिर बन रहा है। प्रश्न संख्या तीन है कि अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया था? अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया था? ऑप्शन से ए नौ नवंबर 2019 को, ऑप्शन बी आठ नवंबर 2019 को, ऑप्शन सी पंद्रह अक्टूबर 2019 को और ऑप्शन डी चौ अट्ठाईस अक्टूबर 2019 को। तो प्रश्न संख्या तीन, अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला 9 नवंबर 2019 को सुनाया था, जिस समय चीफ जस्टिस थे जो भारत के वो रंजन गोगोई थे। प्रश्न संख्या चार है कि अयोध्या राम मंदिर का निर्माण किस कंपनी द्वारा किया गया है? अयोध्या में जो राम राम मंदिर बन रहा है उसके निर्माण किस कंपनी द्वारा किया गया है? ऑप्शन से A Adani group, option B Bansal group, option C N T P L N T Larsen and Toubro और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या चार का सही जवाब हो जाएगा अयोध्या राम मंदिर का निर्माण एल एन टी द्वारा किया जा रहा है। प्रश्न संख्या पाँच है, राम मंदिर बनने में कितने रुपये का बजट स्वीकृत किया गया है? राम मंदिर बनाने में कितने रुपये का बजट स्वीकृत किया गया है? ऑप्शन से नौ सौ करोड़, ऑप्शन बी अठारह सौ करोड़, ऑप्शन सी दो हज़ार करोड़ और ऑप्शन डी सोलह सौ करोड़। तो प्रश्न संख्या पाँच, राम मंदिर बनने बनाने के लिए जो बजट स्वीकृत किया गया है वो अठारह सौ करोड़ रुपये का है। प्रश्न संख्या पाँच का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। प्रश्न संख्या छः है, अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन प्राण प्रतिष्ठा कब होगा? ऑप्शन से ए पंद्रह जनवरी 2024 को, ऑप्शन बी बाईस जनवरी 2024 को, ऑप्शन सी उन्नीस जनवरी 2024 को और ऑप्शन डी पच्चीस जनवरी 2024 को।
तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रश्न। राम मंदिर <clears throat> अयोध्या में जो राम मंदिर बन रहा है उसका उद्घाटन या प्राण प्रतिष्ठा जो होने वाली है वो आगामी 22 जनवरी 2024 दिन सोमवार को होगी। <clears throat> प्रश्न संख्या सात है, राम मंदिर का उद्घाटन कौन करेंगे? ऑप्शन से ए उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑप्शन सी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और ऑप्शन डी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। तो प्रश्न संख्या जो सात है, श्री राम मंदिर जो अयोध्या में बन रहा है उसका उद्घाटन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी करेंगे। नरेंद्र मोदी ने ही 2020 में राम मंदिर की आधारशिला रखी थी। प्रश्न संख्या आठ है कि अयोध्या राम मंदिर में कितने खंभे हैं? अयोध्या राम मंदिर में कितने खंभे हैं पिलर से? ऑप्शन है दो तीन सौ बानवे, ऑप्शन बी दो सौ इक्कीस, ऑप्शन सी दो सौ बीस और ऑप्शन डी तीन सौ अठारह। तो प्रश्न संख्या आठ, अयोध्या राम मंदिर में जो खंभे हैं वो तीन सौ बानवे हैं। प्रश्न संख्या आठ का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए तीन सौ बानवे। प्रश्न संख्या नौ है, राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है? राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन से एक सौ इकसठ फीट, ऑप्शन बी एक सौ साठ फीट, ऑप्शन सी एक सौ सत्तर फीट और ऑप्शन डी एक सौ इकहत्तर फीट। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अयोध्या राम मंदिर की जो ऊंचाई है वो एक सौ इकसठ फीट है। प्रश्न संख्या नौ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ इकसठ फीट और इसकी जो चौड़ाई है दो सौ पचास फीट है। प्रश्न संख्या दस है, राम मंदिर में कुल कितने मंडप है? राम मंदिर में कुल कितने मंडप है? ऑप्शन से ए चार मंडप, ऑप्शन बी पाँच मंडप, ऑप्शन सी दो मंडप और ऑप्शन डी दस मंडप। तो प्रश्न संख्या जो दस है, राम मंदिर में कुल पाँच मंडप है और हर मंडप की जो ऊंचाई है वो बीस फीट है। प्रश्न संख्या ग्यारह है, इस इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न है कि अयोध्या राम मंदिर के मुख्य वास्तुकार कौन है? अयोध्या राम मंदिर के मुख्य वास्तुकार कौन है? ऑप्शन से P O Sompura, option B Virendra Somaiya, option C Bankim Chandra Doshi और ऑप्शन डी चंद्रकांत सोमपुरा। तो प्रश्न संख्या ग्यारह, अयोध्या राम मंदिर के जो मुख्य वास्तुकार हैं वो हैं चंद्रकांत सोमपुरा और इनके दो बच्चे भी इसमें शामिल है।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा ग्यारह का डी, चंद्रकांत सोमपुरा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था राम मंदिर जो अयोध्या में बन रहा है उससे संबंधित कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और उसके आंसर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो इस वीडियो को आप देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। भगवान श्री राम का जो मंदिर अयोध्या में बन रहा है उसका उद्घाटन 22 जनवरी 2024 को होने वाला है और इस मंदिर की विशेषता है कि यह एक सौ इकसठ फीट ऊंची है। इसका जो मंदिर का जो परिसर होगा, जो मंदिर बन रहा है वो 107 एकड़ में बन रहा है। इसकी जो चौड़ाई है 250 फीट है और इसमें पांच मंडप होंगे और इसमें जो द्वार होंगे चौवालीस द्वार होंगे और हर द्वार पर चार चार, मतलब चारों कोनों पर चार चार मंदिर है। यह इस अयोध्या राम श्री मंदिर की कुछ मुख्य विशेषताएं भी है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।